hello friends, मेरा नाम है सुमेर और आप देख रहे हैं Sumsa technical यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा व्हाट्सएप की एक ऐसी ट्रिक्स जिससे आप अपने किसी भी फ्रेंड को english में रिप्लाई कर सकते हैं या किसी और भाषा में भी रिप्लाई कर सकते हैं, बल्कि उसके भेजे गए मैसेज को आप अपनी भाषा में पढ़ भी सकते हैं। चाहे वो कोई भी भाषा यूज़ करता हो, आप किसी भी भाषा को अपनी भाषा में समझ सकते हैं और आप उसी की भाषा में उसके मैसेज का रिप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आगे आपसे इसी के बारे में बात करूंगा। अगर आपको भी इस ट्रिक के बारे में जानना है तो आप इस मेरे वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल कलर के बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ इस घंटी के निशान पर भी ज़रूर दबाएं। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक तो ज़रूर करिए, ये एक हमारे लिए मोटिवेशनल रहता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो है हम अपने व्हाट्सएप को ऑन को ऑन कर लीजिए, या फिर अगर आपके पास में facebook मैसेंजर पर मैसेज आया है तो उस मैसेंजर को ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको एक कर्सर दिखेगा, इस पर हम जैसे इस पर क्लिक करके लेके जाते हैं तो आप देखेंगे कि जो ये मैसेज जो है हिंदी में ट्रांसलेट ऑटोमेटिकली जो है हिंदी में ट्रांसलेट हो रहे हैं, यानी कि जो मैसेज हमने सेंड किए थे फिर भी हम उनको ट्रांसलेट कर पा रहे। अगर ये आपके पास में मैसेज आएंगे आपके फ्रेंड के द्वारा तो भी आप इसे जो है हिंदी में ट्रांसलेट कर पाएंगे। और यहाँ पर जो है हम अब कोई भी मैसेज जो है आपके अपना आप यहाँ पर हिंदी में लिखेंगे और ये ऑटोमेटिकली आपके फ्रेंड को चले जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखते हैं कोई भी, ठीक है ना, जैसे आप कहाँ रहते हैं, चलिए हम लिख देते हैं आप कहाँ रहते हैं, कहाँ रहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पर आपने हिंदी में लिखा। अब आप जो है आप जिस भाषा में इसको भेजना चाहते हैं तो हम यहाँ पर इसको english में भेजना था तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे और इसको सेंड कर देंगे। देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो है ये english में हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इसको जो है हमने कैसे किया इसके बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। तो सबसे पहले आपको जो है अपने प्ले स्टोर में चले जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा H I T R A N S L A T, यानी कि हाई ट्रांसलेट करके जैसे ही आप सर्च करोगे तो कुछ इस प्रकार की एप्लीकेशन आपके सामने खुल जाएगी। इंस्टॉल करने के बाद में इस एप्लीकेशन में आपको ओपन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अलो की परमिशन देनी है। परमिशन देने के बाद आपको गेट स्टार्टेड का बटन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और इसके बाद में एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इसके आपको इंस्ट्रक्शन जो भी देता है उन सबको आपको हाई ट्रांसलेट को आपको ऑन कर लेना है और ऑन करने के बाद में आपको इसे जैसे ही एक्सेसिबिलिटी ऑन हो जाएगी आपको एक बार फिर से बैक आ जाना है। और फ्रेंड्स आपको जो है अपनी एप्लीकेशन पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करोगे और सेंसिबिलिटी अथॉरिटी को भी आपको इसको परमिशन देनी होगी। चलिए जैसे ही यहाँ पर ये थोड़ा सर्च करेगा और यहाँ पर आपको हाई ट्रांसलेट में नो का ऑप्शन दिखेगा, आपको यहाँ पर इसे ऑन कर देना। जैसे ही ऑन करेंगे और फिर आपको एक बार फिर से यहाँ से बैक आ जाना है और इसको डन कर देना है। डन के बाद में आपको इसको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। और फ्रेंड्स जैसे ही आप यहाँ पर देखेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ आपकी लैंग्वेज जो है english है, तो आप इसे यहाँ पर जो अपने अनुसार कोई भी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि जो आप किस भाषा में जो है लिख रहे हैं, आप कौन सी भाषा यूज़ कर रहे हैं। और योर फ्रेंड्स यानी कि आप कौन सी भाषा में मैसेज का ट्रांसलेट करना चाहते हैं। अगर आप अपने फ्रेंड को english में भेजना चाहते हैं तो english में भेज सकते हैं, और अगर आप मराठी वगैरह बंगला कोई भी यूज है, जैसे मैं यहाँ मराठी सेलेक्ट कर लेता हूँ। और एक बार फिर से हम जो है अपने whatsapp में चलेंगे और यहाँ पर अपने फ्रेंड्स को एक हिंदी में मैसेज टाइप करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हम यहाँ पर हिंदी में टाइप करेंगे, ठीक है, आप कैसे हैं, हम लिखेंगे आप कैसे हैं। चलिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ और जैसे ही यहाँ पर जो है हम इसे आप कैसे हैं, चलिए मैंने यहाँ लिख दिया और इस कर्सर को हम जो है एक बार फिर से इसके ऊपर लेके आऊँगा जैसे ही, तो आप देखेंगे ये ऑटोमेटिकली जो है मराठी भाषा में तू कसा आहे से। देखिए फ्रेंड्स ये जो है आ, मराठी भाषा में ये ट्रांसलेट हो गया। आप चाहें तो वहाँ से अपने फ्रेंड्स के लिए कोई भी लैंग्वेज जो फ्रेंच लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे तो उसमें आप अपने दोस्त को कौन सी भाषा में मैसेज भेजना चाहते हैं तो कुछ इस प्रकार से उसका ट्रांसलेट हो जाएगा और आप अपने फ्रेंड को उसकी उसी की भाषा में मैसेज ट्रांसफ़र वापस भेज पाएंगे। उसके मैसेज जो भी है वो आपको सेंड करता है, कुछ चाहे कोई भी भाषा में आपको मैसेज भेजे आप उसे आसानी के साथ पढ़ सकते हैं और उसे आसानी के साथ रिप्लाई भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you for watching this video.